Hi guys, welcome to my channel. आज की जो वीडियो है उसमें मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कॉफ़ी और गुड़ से Nail mehndi बनाने का बहुत ही आसान और सिंपल तरीका। बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम होती है या कई बार मुझे कमेंट्स आता है कि हमसे बनी नहीं है या फिर हमारी ख़राब हो गई है। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ छोटी-छोटी जो टिप्स दूंगी ना उसको ज़रूर फॉलो करें। जब नेक्स्ट टाइम आप बनाएं तो आप लोगों के साथ ये प्रॉब्लम कभी नहीं होगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करा करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। अच्छा गाइज, हम कॉफ़ी से Nail mehndi बना रहे हैं तो हमारा मेन इंग्रेडिएंट होगा कॉफ़ी। और सबसे पहले हम लेंगे कॉफ़ी और यहाँ पे मैंने तीन पाउच ली है और ये आपको बहुत कोई भी इसको अफोर्ड कर सकता है। तीन पाउच का जो मेजरमेंट है ये हर किसी को बहुत ईजीली समझ में भी आ जाएगा और ईजीली जो है हर कोई इसको अफोर्ड भी कर सकता है। तो यहाँ पे मैंने तीन कॉफ़ी के पाउच लिए हैं। अब ये नहीं पूछना कि कौन सी कॉफ़ी ले, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आपको तीन पाउच लेने हैं। लगभग एक चम्मच के करीब ये हो जाएगा। अच्छा, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है, आज मैं इस Nail mehndi को बना रही हूँ पतीले में। और मैं आप लोगों को बता दूँ कि लास्ट वीडियो जब मैंने अपलोड की थी Diwali nail mehndi, तो उसमें मैं मुझे बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि पतरे का जो डिब्बा है वो हमारे पास अवेलेबल नहीं है, तो क्या पतीले में बन सकती है। तो मैंने सोचा आज आप लोग के साथ यही शेयर करूँ। बहुत ईजीली आप किस में भी बना सकते हो। एक चम्मच के करीब यहाँ पे कॉफ़ी हो गई है। उसके बाद इसमें हमको ऐड करना है एक से डेढ़ चम्मच जो है चाय पत्ती। चाय पत्ती मैंने इसमें क्यों ऐड किया है ये मैं आप लोगों को आगे बता दूंगी। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है ना, बहुत सारे लोगों ने जो है मुझे कमेंट किया है कि गुड़ किसे कहते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि गुड़ किसी भी बनिया की शॉप में आपको बहुत ही ईजीली मिल जाएगा। डी मार्ट्स वगैरह में भी बहुत ईजीली मिल जाता है। इसको इंग्लिश में jaggery कहते हैं। ये मुझे लगता है हर जगह पे बहुत ही इजीली अवेलेबल हो जाता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है ये बनिया की शॉप में बहुत ही इजीली आप लोगों को मिल जाएगा। बस इसको जो है पतला पतला आपको स्लाइसेस में ऐसे कट करना है, बहुत ज़्यादा ऐसा जो है बड़ा बड़ा नहीं कट करना है। जिस तरीके से मैं वीडियो में बता रही हूँ ना डियर, बिल्कुल इसी तरीके से जो है आप लोगों को कट करना है। बहुत सारे लोग ये कर कहते हैं कॉमेंट्स में कि हमारा नहीं बना या हमारा फेल हो गया। तो छोटे छोटे टिप्स का जो मैं आज की वीडियो में बता रही हूँ और बहुत सारी चीज़ें जो मैं आप लोगों के साथ आज इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ, छोटे छोटे टिप्स और ट्रिक्स मैं आप लोगों के साथ बताने वाली हूँ, वो ध्यान में रख के अगर आपने Nail mehndi बना ली ना तो परफेक्टली सिर्फ एक से दो बार की प्रैक्टिस होती है एंड then उसके बाद जो है आप बहुत आसानी से इसको घर पे बना सकते हो। सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं ये mehndi बनाने में। उसके बाद जो है ये बता दीजिए आप गुड़ तो आपको कहीं पे भी बहुत ही ईजीली मिल जाना है। अच्छा, मैंने लास्ट वीडियो में कहा था कि दो तरीके के गुड़ होते हैं, ब्लैक एंड जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ। तो अगर आपके पास ब्लैक गुड़ है ना तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि उससे कलर और गहरा आता है। मुझे मिला नहीं वो एक अलग बात है, लेकिन अगर आपको मिलता है तो वही गुड़ आप लेना। उसके बाद जो है इसको इसमें मैंने डाल दिया है और ये सारी चीज़ों को जो है गुड़ को जो है जब आप इसमें ऐड करते हो ना Nail mehndi के लिए, तो इससे कलर और गहरा आता है। और अगर ब्लैक गुड़ आपको मिलता है ना तो उससे कलर और भी ज़्यादा गहरा आता है और बहुत टाइम तक हमारे नेल पे रहता है। उसके बाद एक चम्मच के करीब यहाँ पे मैंने शुगर ले ली है। अगर आप चाहो तो शुगर को स्किप कर सकते हो, बट मैं आप लोगों को बता दूं कि शुगर का एक अहम रोल होता है Nail mehndi के मेथड में, बिकॉज़ जो है ना ये सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से जब ये मेल्ट हो जाती है तो कलर और भी ज़्यादा गहरा आता है। तो शुगर आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं, आप लोगों की विश, अगर आप ऐड करना चाहते हो तो ऐड कर सकते हैं और स्किप करना चाहते हो तो स्किप भी कर सकते हैं, बट अगर आप ऐड करोगे ना बहुत अच्छा कलर आना है। उसके बाद सारी ही चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करना है और बीच में जो है एक वाटी बाउल आपको यहाँ पे रख देना है एकदम सेंटर पार्ट में। और साइड में जितने भी इंग्रेडिएंट हमने डाले थे ना, जितने भी इंग्रेडिएंट, उस सारी चीज़ों को जो है अच्छी तरीके से फैला लेना है। ऐसा ना हो कि एक जगह पे बहुत ज़्यादा हो, एक जगह पे बहुत ज़्यादा कम हो, क्योंकि जब हम इसको फ्लेम पे रखते हैं तो फिर वो एक जगह से जल जाता है और एक जगह से जो है पक जाता है। उसके बाद जो है यहाँ पे मैंने गैस को करना है ऑन। अच्छा गाइज़, ये भी एक बहुत ही अहम टिप है कि मैं आप लोगों को बता दूं कि जो हमारे घर में सबसे जो है लो फ्लेम वाला जो गैस होता है ना, उसी पे हमको इसको रखना है। जो सबसे ज़्यादा लो फ्लेम पे जो गैस होता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, उसी पे हमको इसको रखना है। बहुत सारे लोगों ने कमेंट में ये भी किया था कि हमारा जल गया है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि सबसे ज़्यादा जो लो फ्लेम होता है उस पर आपको रखना है और जो इंग्रेडिएंट हमने इसमें सब डाले हैं ना उसको अच्छी तरीके से जो है चारों तरफ से इसको फैला लेना है और बिल्कुल सेंटर में जो है बाउल रखना है। उसके बाद पानी से भरा हुआ पतीला जो है आपको इस पर रखना है। और गाइस यहाँ पे आप वीडियो में भी देख सकते हैं कि गैस का फ्लेम बहुत ज़्यादा लो है और उसके बाद यहाँ पे मैंने जो भी इंग्रेडिएंट डाले हैं वो पतीला है और उसके ऊपर जो है पानी का पतीला है। बहुत छोटी-छोटी और बारीकी से मैं आप लोगों को बता रही हूँ ताकि किसी को भी कोई डाउट ना हो और आप घर पे बहुत ईजीली इसको बना पाए। उसके बाद जो है इसको अच्छी तरीके से कवर कर देना है। पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से लो फ्लेम पे जो है इसको रखना है। और बहुत सारे लोग जो ये कह रहे थे कि हमारा जल गया है, तो पाँच मिनट से ज़्यादा एक सेकेंड भी आपको नहीं रखना है। टाइमर लगा लीजिए, बहुत इजी हो जाएगा आपके लिए। उसके बाद जो है सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, पाँच मिनट के बाद अच्छी तरीके से उसको ठंडा होने दीजिए, गर्म में बिल्कुल टच ना करें। और अच्छी तरीके से जब ये ठंडा हो जाए उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत अच्छा और गहरा माशाल्लाह से मेरा जो Nail mehndi का Arq है वो जमा हो चुका है। थोड़ा सा आप लोगों को और जूम करके मैं दिखा देती हूँ, बहुत ही प्यारा एक्चुअली कलर आया था। मैं आप लोगों को बता दूँ कि इस mehndi को मैंने जो है पंद्रह बीस दिन पहले बनाया था। वॉइस ओवर मैं कल कर रही हूँ, वीडियो मुझे नहीं पता ये जब भी अपलोड हो गया आप देख लेना। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, पहले मैंने उसको अच्छे से बनाया, नेल पे अप्लाई किया और उसके बाद मैं आप लोगों के साथ जो है शेयर कर रही हूँ। ट्रस्ट मी गाइस, Coffee से Nail mehndi बहुत अच्छा कलर देता है। Coffee से जब Nail mehndi हम बनाते हैं बहुत गहरा कलर देता है।
उसके बाद एक कांच का बाउल मैंने ले लिया है और ये वन टाइम के लिए हमारा रेडी हो गया Coffee और गुड़ से बनी Nail mehndi. अच्छा, उसके बाद इसमें मैंने ऐड किया था टी पाउडर। वो मैंने इसलिए ऐड किया था, मैं आप लोगों को बता दूं कि हम Coffee और गुड़ से तो Nail mehndi बना सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप चाय पत्ती का पाउडर उसमें ऐड करते हैं तो ट्रस्ट मी गाइस, कलर और गहरा आता है और Nail mehndi जो है लॉन्ग लास्टिंग रहती है। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे मैदा। मैदा जितनी अमाउंट आपको रिक्वायर्ड है उतनी अमाउंट आपको डालना है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, कंसिस्टेंसी जिस तरीके से मैं वीडियो में बता रही हूँ बिल्कुल इसी तरीके की होनी चाहिए, तभी जो है Nail mehndi अच्छी तरीके से जो है आप पे जो नेल्स पे अच्छी तरीके से स्टे करेगी और बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होगी। और ये छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स आपको नज़र आ रहे हैं, ये जो कुछ टी पाउडर के जो है इसमें गिर गए हैं, तो आप छान सकते हैं, अदरवाइज़ आप ऐसे भी इसको इस्तेमाल करोगे तभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ट्रस्ट मी गाइस, जो Coffee से और गुड़ से मैंने Nail mehndi बनाई है ना, ये इतना गहरा कलर आया था। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है ना, इसके रिज़ल्ट भी आफ्टर ऑल बहुत अच्छे मिले। अच्छा गाइज़, एक चीज़ मैं आप लोगों को यहाँ पे ज़रूर बताना चाहूँगी कि मैंने जो है चाय पत्ती एंड गुड़ से Nail mehndi कैसे घर पे बनाते हैं या फिर गुड़ और चीनी से कैसे बनाते हैं, Nail mehndi घर पे कौन जो है वो कैसे बनाते हैं, वो बहुत ही ईजी मेथड वे में घर पे बताया है आप लोगों को। और सभी के जो वीडियोस के लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और इनकी एक प्लेलिस्ट मैंने तैयार करी है तो उसका भी लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हैं। बनाने में ना इसको पाँच मिनट ही लगते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, अगर आपने सारी तैयारियाँ कर ली है तो। और ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग Nail mehndi है। बहुत सारे क्वेश्चन में ये भी करते हैं कि कितने दिन लगाना है, तो ऑब्वियसली आपको थ्री नाइट्स लगाना है और उसके बाद अगर आपको और गहरा चाहिए तो एक दिन एक दो दिन और लगा लीजिए, अदरवाइज थ्री नाइट्स इनफ है। और बहुत लॉन्ग लास्टिंग ये Nail mehndi है। टी पाउडर को अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं, सिर्फ Coffee और गुड़ से बना सकते हैं। लेकिन मैंने जैसे आप लोगों को बताया कि जो टी पाउडर आप ऐड करते हो तो बहुत गहरा कलर आता है, तो बिल्कुल ऐड करें, और अगर आपको नहीं ऐड करना तो आप स्किप भी कर सकते हो। प्लेलिस्ट की लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और सभी वीडियोस के लिंक भी मिल जाएंगे। Nail mehndi कोन की भी वीडियो की लिंक मैं डाल दूंगी। और वीडियो आज की कैसी लगी प्लीज़ गाइस बताना, लाइक ज़रूर करना क्योंकि आपका एक एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। Thanks for watching my video and subscribe us for more videos.